Welcome to exam Tak. आज है 30 जनवरी और 30 जनवरी 2022 के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहले देख लेते हैं, आज 30 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। आपको पता होना चाहिए शहीद दिवस, क्योंकि महात्मा गांधी जी की हत्या कर दी गई थी इन द 1948 बाय नाथूराम गोडसे। सो शहीद दिवस मनाया जाता है 30 जनवरी को। शहीद दिवस 23 मार्च को भी मनाया जाता है, जब भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी को मतलब फांसी हो गई थी, ठीक है। तो दो बार मनाया जाता है शहीद दिवस। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है। ये एक क्वेश्चन के अलावा एक्स्ट्रा क्वेश्चन है और आपके लिए नॉलेज है, ठीक है। अब बात करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में जो है मुख्य आर्थिक सलाहकार जो है, चीफ इकोनॉमिक्स एडवाइजर जो है, ये नए अपॉइंट हो चुके हैं। आपको पता होगा के वी सुब्रमण्यम साहब दिसंबर में रिटायर हो चुके थे और अभी उनकी जगह फाइनली नए आए हैं अनंत नागेश्वरन। इनका नाम आपको याद रखना, ठीक है। अनंत नागेश्वरन इकोनॉमिस्ट हैं और काफ़ी सारी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटी में ये जो है स्टडी करवा चुके हैं, प्रोफेसर रह चुके हैं। तो अभी ये बने हुए हैं मुख्य आर्थिक सलाहकार, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। अगर बात की जाए गिरीश चंद्र मुर्मू की, तो गिरीश चंद्र मुर्मू जो है ये अभी सीएजी हैं वर्तमान में। एक सेकंड आप लोग रुक जाइए। गिरीश चंद्र मुर्मू सीएजी हैं। सीएजी का आर्टिकल कौन सा है? 148 आर्टिकल याद रखना। एंड दीपक दास जो है ये सीजीए हैं, ओके। तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। नेक्स्ट अगर बात की जाए, एक नई बुक आने वाली है द टेन ट्रिलियन ड्रीम, ठीक है। फाइव ट्रिलियन डॉलर तो पता नहीं कब होगा, लेकिन टेन ट्रिलियन ड्रीम जो है ये पुस्तक फरवरी में लॉन्च होने वाली है और बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि सुभाष गर्ग साहब जो हैं ये इस बुक के ऑथर हैं। और सुभाष गर्ग कौन है अब आप लोग सोच रहे होंगे, तो ये आपको पता होगा भारत के वित्त सचिव रह चुके हैं, ठीक है। अभी जो है 2021 में ही रिटायर हुए हैं, तो वित्त सचिव रह चुके हैं। 2019 से आईएएस अधिकारी थे राजस्थान कैडर के, और बहुत ही मतलब अभी जो है रिटायर हो चुके हैं। तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी है कि किस तरह से भारत सरकार 2030 तक जो है टेन ट्रिलियन डॉलर का जो है सपना देख रही है और वो अचीवेबल है बिल्कुल, ऐसी कोई बात नहीं कि हमारे देश में पोटेंशियल नहीं है। तो टेन ट्रिलियन ड्रीम जो है ये बुक आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना, सुभाष गर्ग जी की बुक है। अभी वित्त सचिव कौन है? टीवी सोमनाथम साहब अभी है। और अभी Defence सेक्रेटरी कौन है? Defence सेक्रेटरी हैं अजय कुमार साहब। और अजय कुमार भल्ला जो है ये होम सेक्रेटरी हैं, भल्ला नाम इस तरह से आपको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। बाकी गृह मंत्री कौन है? तो राज, अमित शाह जी हैं। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण। और एक फरवरी को बजट भी आ रहा है, ठीक है, अपना दो दिन बाद में। तो देखते हैं क्या होता है कुछ।
नेक्स्ट अगर बात किया हाल ही में लोकसभा सचिवालय ने कौन सा एक नया ऐप लॉन्च किया है? सो लोकसभा सचिवालय ने नया ऐप लॉन्च किया है, डिजिटल संसद, आपको याद रखना, ठीक है। Digital Sansad is the new app, it is launched by Lok Sabha secretariat, ठीक है। और ऑफिशियली बात की जाए तो ओम बिरला साहब ने लॉन्च किया इसको। ओम बिरला जो है अभी लोकसभा के अध्यक्ष हैं, आपको पता होगा सत्रहवीं लोकसभा के। और लोकसभा के अभी जो है महासचिव कौन है? तो उत्पल कुमार सिंह जो है ये महासचिव है लोकसभा के, उत्पल कुमार सिंह, इनका नाम भी याद रखना। लोकसभा संबंधी दो लोगों का नाम याद रखना, एक तो अध्यक्ष ओम बिरला साहब हैं और उत्पल कुमार सिंह जो है ये महासचिव है। अब बात करते हैं डिजिटल संसद ऐप क्या होगा। अब यहाँ पर जो जैसे अभी एक फरवरी को हमारा बजट लॉन्च होने वाला है, तो एक फरवरी को बजट का पूरा लाइव टेलीकास्ट होगा। उसके अलावा भी संसद की सारी गतिविधियाँ जो भी सेशन होंगे वो यहाँ पर लाइव लोगों के लिए, मतलब भारत का कोई भी आदमी देख सकता है। साथ में यहाँ पर बारहवीं लोकसभा से अभी तक जो है सत्रहवीं लोकसभा तक कंप्लीट जो भी चर्चाएँ हुई हैं वो सब रिकॉर्डेड भी यहाँ पर है, ऑन रिकॉर्ड डेटा है यहाँ पर, ए टू जेड सब कुछ डेटा मिलेगा। तो एक तरह से संसद के बारे में आप लोग कंप्लीट डिटेल इस ऐप के माध्यम से जान सकते हैं अपने फ़ोन में। और दूसरी बात है जो कि बहुत जल्दी इस ऐप में उपलब्ध करवाई जाएगी, वो है जो सांसद है ना, क्योंकि सांसद को हाउस के अंदर मतलब लोकसभा राज्यसभा के अंदर जो है लैपटॉप वगैरह अलाउड होते नहीं है, तो वो अपने फ़ोन से जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं प्रश्नकाल में और सारी के सारी डिटेल्स वगैरह जान पाएंगे। तो डिजिटल हो रही है सब कुछ, तो डिजिटल संसद आपको ऐप याद रखना, लोकसभा सचिवालय ने रिसेंट में लॉन्च किया है। एंड लोकसभा के अध्यक्ष मैंने आपको बता दिया, अभी जो है सत्तरवीं लोकसभा है, ये जो है रिसेंट वाली जो है ना, ये सत्रहवीं लोकसभा है। बाकी ये याद रखना, लोकसभा में संसद के नेता कौन है? तो संसद के नेता मतलब लोकसभा के नेता कौन है? आ, सरकार के, जाहिर सी बात है नरेंद्र मोदी। विपक्ष के नेता कौन है लोकसभा में? तो अधीर रंजन चौधरी, बिल्कुल याद रखना, अधीर रंजन चौधरी जो है ये हैं जो कि लोक लेखा समिति की भी अध्यक्ष हैं, ठीक है। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष विपक्ष वाले ही होते हैं, तो अधीर रंजन चौधरी कांग्रेस पार्टी के हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में गूगल ने जो है किस टेलीकॉम कंपनी में वन बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है? सो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी गूगल ने जो है इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट क्यों किया है अभी मैं आपको बताऊंगा। एक्चुअल में गूगल ने जो है दो हज़ार बीस में एक घोषणा की थी टेन बिलियन डॉलर की, जो कि उस इसने मतलब एक फंड लॉन्च किया था। सुंदर पिचाई साहब ने खुद घोषणा की थी Google for India digitalisation fund, जिसके तहत बहुत सारे अलग-अलग बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट किए। पिछले साल 2021 में इवन दो जियो में भी गूगल ने जो है काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट किया था, और जियो के बाद अब इन्होंने जो है 2022 में फाइनली एयरटेल में भी इन्होंने जो है अपना जो है वन बिलियन डॉलर इन्वेस्ट कर लिया है। तो वन बिलियन डॉलर जो है इन्होंने एयरटेल में इन्वेस्ट किया है, जिसके तहत 700 मिलियन डॉलर तो है डायरेक्ट ये लोग इक्विटी खरीदेंगे। जहाँ पर अब एयरटेल में अगर बात करें one point two eight percent जो है गूगल की हिस्सेदारी होगी। एयरटेल की जो है one point eight two eight percent सात सौ मिलियन डॉलर में एयरटेल की हिस्सेदारी गूगल होगी। बाकी जो 300 मिलियन डॉलर हैं वो एयरटेल कंपनी जो है बहुत सारी काम में जो है खर्च कर पाएगी। तो ये सब कुछ बड़ा एक इन्वेस्टमेंट है और काफ़ी अच्छी बात है। जब एयरटेल भी अच्छा होगा, जियो भी अच्छा होगा तो कंपटीशन क्रिएट होगा, मोनोपोली नहीं रहनी चाहिए मार्केट में, कंज्यूमर के लिए यही अच्छी बात है। सबसे पहले बात करते हैं भारती एयरटेल की, ऑफिशियल नाम यही कहते हैं भारती एयरटेल, ठीक है। एयरटेल तो हम लोग ऐसे ही बोल देते हैं। तो भारती एयरटेल की अगर बात करें, गोपाल विट्ठल अभी इसके सीईओ हैं, याद रखना है। नाइनटीन नाइन्टी फाइव में स्थापना हुई थी, नाइनटीन नाइन्टी फाइव में सुनील भारती मित्तल जो है ये इसके संस्थापक हैं, ठीक है। मित्तल फैमिली जो है ये इन्हीं की है एयरटेल। नेक्स्ट अगर बात की जाए गूगल की, तो 1998 में स्थापना होती है गूगल की, कैलिफोर्निया में हेडक्वार्टर्स मिलेगा गूगल का। और सुंदर पिचाई साहब जो हैं इनको पद्म भूषण मिला है, इनको और सत्य नडेला जी को, ये दोनों मतलब ये जो है सुंदर पिचाई भारतीय मूल के हैं, ये इसके सीईओ हैं। और गूगल के फाउंडर पूछ लेते हैं, कई बार SSC जैसे एग्जाम में गूगल के फाउंडर पूछ लेते हैं। दो फाउंडर है, पहले फाउंडर है लैरी पेज, लैरी पेज हैं गूगल के फाउंडर, एंड सेकंड अगर बात की को फाउंडर है सर्गी बिन, सर्जी ब्रिन, ठीक है। अब ये दोनों जो है छोड़ चुके हैं गूगल, मतलब रिटायरमेंट एक तरह से, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इन दोनों के नाम याद रखना, ये फाउंडर कहे जाते हैं गूगल के, लैरी पेज और सर्जी ब्रिन। बाकी अभी सीईओ वगैरह चेयरमैन अब सब कुछ जो है सुंदर पिचाई है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाल ही में कहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा कैनल लॉक का उद्घाटन किया है? अब ये दुनिया का सबसे बड़ा कैनल लॉक क्या है, तो ये नीदरलैंड के एम्स्टर्डम जो पोर्ट है ना, बंदरगाह, वहाँ पर एक तरह से पानी के कोस्टल लाइन के जस्ट पास में दुनिया का सबसे लंबा ये जो कैनल होगा, जो 500 मीटर लंबा होगा और 70 मीटर चौड़ा होगा। इसके तहत जो है जहाज आसानी से आकर इसमें रुक सकते हैं। तो ये इस तरह की कुछ हैं, आपको याद रखना है। दुनिया का सबसे बड़ा कैनल लॉक जो है रिसेंट में एम्स्टर्डम में, एम्स्टर्डम के बंदरगाह पर इसकी शुरुआत की गई है, तो ये आपको याद रखना। Amsterdam by the way capital मिलेगी आपको नीदरलैंड की, तो याद रखना है एम्स्टर्डम नीदरलैंड की कैपिटल है। यहाँ पर पिछले साल वर्ल्ड का पहला थ्री डी प्रिंटेड ब्रिज भी जो है यहीं पर शुरू हुआ था। बाकी आपको याद रखना मार्क रूट यहाँ के प्रधानमंत्री हैं नीदरलैंड के, और यूरो यहाँ की करेंसी है। आज मैप शामिल नहीं किया, अदरवाइज मैं मैप में आपको बता था। यूरोपियन कंट्री है जस्ट यूके के ऊपर साइड में। शंघाई चाइना का बड़ा सिटी है, जहाँ पर मिलेगा आपको न्यू डेवलपमेंट बैंक्स के हेडक्वार्टर, साथ में ए आई आई बी के भी हेडक्वार्टर्स मिलेंगे, यानी कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक, ठीक है, Asian infrastructure investment bank. New York Hudson river के किनारे मिलेगा आपको, और यहाँ पर यूएन के हेडक्वार्टर्स मिलेंगे, यूएनडीपी का हेडक्वार्टर्स भी यहीं पर है, ठीक है। एंड मुंबई महाराष्ट्र की कैपिटल, भारत के इकोनॉमिक्स कैपिटल। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा ईवी, टीवी नहीं है यहाँ पर, EV electric vehicle charging station जो है इसकी शुरुआत कहाँ पर हुई है?
सो इसकी शुरुआत हुई है अभी रिसेंट में अगर बात की गुड़गांव में। बिल्कुल भारत का पहला EV charging station I think Chandigarh में खुला था, पिछले साल का Current Affairs हुई है। लेकिन अब रिसेंट में सबसे बड़ा जो है गुड़गांव में, जो जयपुर दिल्ली हाईवे है, वहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है। एंड यहाँ पर I think 100 यूनिट मतलब जो है एक साथ में दी गई है और ये जो है गुड़गांव में खोला गया है। आपको याद रखना 100 चार्जिंग पॉइंट वाला जो है कैपेसिटी वाला ये खोला गया है गुड़गांव में, आपको याद रखना in the Haryana Gurugram. Okay, so ये आपको याद रखना है, भारत का सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन है ये गुरुग्राम में। नेक्स्ट अगर बात की जाए डेटा गोपनीयता दिवस यानी कि डेटा प्राइवेसी डे जो है ये कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट डे है आज के टाइम पे डेटा से संबंधित, मतलब जो है एक ऑनलाइन सिक्योरिटी से संबंधित काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो ये 28 जनवरी को मनाया जाता है, आपको याद रखना है 28 जनवरी को मनाया जाता है data privacy day. Okay, and इस साल की थीम क्या है? वैसे थीम इंपॉर्टेंट नहीं है बट बता लेता हूँ, प्राइवेसी मैटर्स। ठीक है, प्राइवेसी मैटर करती हैं, तो प्राइवेसी मैटर्स जो है ये इसकी थीम है। वैसे भारत के लोगों को तो कोई मैटर नहीं करता है, चलता है सब कुछ, बट आपको याद रखना 28 January and data privacy day आपको याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हाल ही में एक और बुक लिखी गई है। बिल्कुल बुक वाले क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। अब मैं कोशिश कर रहा हूँ, कुछ दिन बिजी चल रहा हूँ, बट हाँ कुछ दिनों बाद जो है आपको Current Affairs की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, 2021 के जो भी इंपॉर्टेंट 25-30 टॉपिक होंगे, जैसे वर्तमान में कौन क्या हो गई, ब्रांड एम्बेसडर हो गई, जो भी योजनाएं हैं या जो बुक्स एंड ऑथर हैं, और भी बहुत सारे Current Affairs के जो मिसलेनियस टॉपिक है जो बिल्कुल पॉइंट वाइज टेबल में मिल जाएंगे, उनकी सारी की पीडीएफ मैं तैयार करके कंपाइल करके आपको डाल दूंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट अगर बात किया हाल ही में किसके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है जो कि little book of India celebrating 75 year of independence. तो 75 ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस जो है अब लिटिल बुक ऑफ इंडिया ये पुस्तक लिखी है रस्किन बॉन्ड ने। रस्किन बॉन्ड का नाम आपको याद रखना है। भारत की आज़ादी के 75वें साल वर्ष पूरे होने पर जो है ये बुक लिखी गई है रस्किन बॉन्ड के द्वारा, तो इनका नाम याद रखना है। इन्होंने एक और पुस्तक लिखी थी द सॉन्ग ऑफ इंडिया। वैसे तो इनकी काफ़ी सारी बुक है, the song of book song of India जो है ये इन्हीं की पुस्तक थी और रस्किन बॉन्ड आपको नाम याद रखना है। ये इंडिया का ही ऑथर है, इनका नाम ऐसा लग रहा है कि ये यूके वगैरह का होंगे बट इंडिया का ही है। अब है आप लोगों के लिए आज का क्वेश्चन, और आज का क्वेश्चन है नीरज चोपड़ा को कौन सा पुरस्कार मिला है? अभी रिसेंट में दो पुरस्कार मिले हैं 26 जनवरी के अवसर पर, और बाकी उनको पहले भी अवार्ड मिल चुके हैं। जो भी अवार्ड आपको पता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। मिलते हैं कल के एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को शेयर जरूर से करना।